मस्ती की घड़ी आ गई।
नवाबों की टोली छा गई।
हम हैं छोटे नवाब।
लेकर आए हैं मस्ती बेशुमार।
जिन्होंने हमें आज़ादी दिलाई।
चलो आज करें उन्हें याद।
चटपटी बातें और ज्ञान के साथ छोटे नवाब।
आ गए हैं हम छोटे नवाब।
और दोस्तों, इसी प्यार से शो में मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त शुभंकर। और दोस्तों, स्वीकार कीजिए हमारा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, क्या तुम्हें पता है कि आज क्या है?
आज आज तो गाँधी जयन्ती है।
दो अक्टूबर के दिन गाँधी जयन्ती आती है।
हाँ शाइनी।
अच्छा, आज बस गाँधी जयन्ती है।
नहीं नहीं, आज लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जयंती है।
हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा। आज के दिन लाल बहादुर शास्त्री जी का, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे, और Mahatma Gandhi जी का, जो हम जिन्होंने हमारे देश की स्वतंत्रता आंदोलन में इतनी बड़ी भूमिका निभाई, उन दोनों का जन्म दिवस आता है।
वही तो, जब भी देश के स्वतंत्रता की बात आती है तो गांधी जी का नाम सबसे पहले जहन में आता है।
तुमने बिल्कुल सही कहा।
अरे दोस्तों, मैं तुम्हें गांधी जी की एक कहानी सुनाना चाहता हूँ।
हाँ तो सुनाओ भाई, क्योंकि मैंने तो सुना है गांधी जी की कहानियाँ बहुत प्रेरणादायी होती हैं और हम उनसे बहुत सारी अच्छी अच्छी शिक्षाएं ले सकते हैं।
हाँ शुभांकर सही बोल रहे हो।
चलो सुनाता हूँ। पता है, जब Mahatma Gandhi जी जिस विद्यालय में पढ़ते थे वहाँ खेल कूद अनिवार्य था, पर गांधी जी को खेल कूद में कुछ खास रुचि नहीं थी, लेकिन फिर भी उनका जाना नियमित रूप से होता ही था, क्योंकि उनके खेल के अध्यापक जी जो भी मैदान में नहीं आता था उस पर दो आने का जुर्माना लगा देते। उन दिनों घड़ियाँ कम होती थी, लेकिन गांधी जी के पास ज्ञान का भंडार था और वह आसमान को देखते ही समय का अंदाज़ा लगा लेते थे। एक दिन वह अपने पिताजी की सेवा कर रहे थे और आसमान में बादल छाए हुए थे, इसलिए उन्हें समय का अंदाज़ा ही नहीं हुआ और वो विद्यालय लेट पहुँचे। उस टाइम पे जब वह पहुँचे तब मैदान खाली पड़ा हुआ था, इसलिए वह अपनी कक्षा में लौट गए। जब अगले दिन खेल के अध्यापक जी को पता चला कि गांधी जी आए थे लेकिन वो मैदान में नहीं आए, तो उन्होंने गांधी जी से पूछा कि तुम कल खेल के मैदान में क्यों नहीं आए? तो गांधी जी ने बोला कि कल बादल छाए हुए थे तो मैं मेरे को समय का अंदाज़ा ही नहीं हुआ। लेकिन उनके खेल के अध्यापक जी ने उनकी एक ना सुनी और उन पर दो आने का जुर्माना लगा दिया। उस दिन गांधी जी इतने उदास हुए, उन्होंने प्रण लिया कि वह हमेशा सत्य बोलेंगे और अहिंसा के पथ पे चलेंगे और उन्होंने वो अपने पूरी जीवन निभाया।
बिल्कुल सही कहा तुमने। पता है, Mahatma Gandhi जी ने जीवन के तीन सिद्धांत बताए हैं, सत्य, अहिंसा और ब्रह्मचर्य।
और Mahatma Gandhi जी ने जितने भी आंदोलन करे हैं, उन्होंने उसमें कभी हिंसा नहीं करी। वह हमेशा अहिंसा की राह पे चले हैं और लोग तो कहते हैं कि वह अहिंसा के पुजारी थे।
हाँ हाँ, मैंने ये सुना है।
हाँ, और पता है, इन्हें हम हमारे भारत के राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है।
दोस्तों, अभी हम गांधी जी के बारे में इतनी बातें कर रहे हैं, तो क्या तुम्हें पता है गांधी जी पेशे से क्या थे?
नहीं शुभांकर भैया।
तुम ही बता दो।
हाँ मुझे पता है।
हाँ तो बताओ आराध्या।
वो बैरिस्टर थे।
हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा। वो एक वकील थे और उन्होंने अपनी पढ़ाई इंग्लैंड से करी थी।
और पता है, ये एक महान राजनीतिक और समाज सुधारक थे।
अच्छा दोस्तों, क्या तुम्हें पता है गांधी जी ने दांडी मार्च किस वर्ष में किया था?
ऐसे अभी याद तो नहीं आ रहा।
अच्छा ये तो बताओ कि दांडी मार्च में उन्होंने करा क्या था अंत में?
शायद से उन्होंने नमक बना के खाया था और ब्रिटिश सरकार का कानून तोड़ा था।
हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, उन्होंने ऐसा ही करा था और उन्होंने वर्ष 1930 में किया था। अब याद रखना, क्या पता परीक्षा में आ जाए और कभी आ जाए तो मुझे thank you बोलना मत बोलना।
हाँ हाँ नहीं बोलेंगे।
हाँ हाँ तुम्हें बिल्कुल फ़ोन करके बोलेंगे।
छोटे हैं हम पर टैलेंट है भरमार। तभी तो कहलाते हैं हम छोटे नवाब।
मैं हूँ आपके साथ विराट।
भारत देश से ही मेरी पहचान है, यही मेरा दिल, यही मेरी जान है। यहाँ रहती हर कौम, रहते पठान है। हाँ ये मेरा हिंदुस्तान है। लड़ते हैं सुबह, एक होते हर शाम है, उगती हर फ़सल, उगते यहाँ धान है। तभी तो मेरा भारत देश महान है। मुझे गर्व है कि मैं भारत में जन्मा हूँ। मुझे अपने देश से प्यार है। इसकी गहरी संस्कृति और रंग बिरंगे परिधानों में जितने रंग हैं, यहाँ के व्यंजनों में भी उतने ही स्वाद हैं। इन पचहत्तर सालों में हमने बहुत कुछ किया, पर अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है। भारत पुत्रों ने कई मेडल, ट्रॉफी और पुरस्कार अपने नाम किए, पर अभी मेरे हिस्से के पुरस्कार भारत आने बाकी हैं। जय हिंद, जय भारत।
मेरा नाम हृदय है और मैं गांधी जी पर एक गाना सुनाऊँगा।
हाँ सुनाओ सुनाओ।
छोटू सा है।
ठीक है।
ऐनक पहने लाठी पकड़े चलते थे वो शान से। जालिम कांपे थर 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 सुनकर उनका नाम रे। हो कद था उनका छोटा सा और सरपट उनकी चाल रे। दुर्बल से पतले से थे वो चलते सीना तान के। बनने में था दम वंदे मातरम। बंदे में था दम वंदे मातरम।
बहुत अच्छे।
बहुत अच्छे। वाह!
और देखो जैसे हमारे दोस्त नेताएँ बहुत खिलबिला रहे हैं, बताओ आप हमें क्या सुनाओगे?
मैं एक कविता सुनाऊँगा।
अच्छा तो सुना दो भाई।
बापू हमारे सबसे प्यारे अंग्रेज़ों से कभी ना हारे। सबके दिलों पर राज किया और बनते रहे सभी के सहारे। बापू हमारे सबसे प्यारे। सत्य अहिंसा के सिख, सिखलाया चरखा काता सूत बनाया। स्वदेशी का नारा सिखाया नमक बनाकर खाना खिलाया। आज़ादी का पाठ पढ़ाया भारत पर वो सब कुछ वारे। बापू हमारे सबसे प्यारे। धन्यवाद।
ये तो बहुत ही अच्छी कविता थी। अच्छा एक बात बताओ, वैसे तो सबको पता होगा कि गांधी जी का वास्तविक नाम क्या था।
हाँ ये तो बहुत आम सी बात है, पर तुम लोग ही बता दो।
अच्छा हम लोग बता दे, तुम्हें नहीं पता क्या?
देखो मुझे अंडर एस्टिमेट मत करो।
अरे अरे मैं ही बता देता हूँ इतनी लड़ाई क्यों कर रहे हो?
नहीं नहीं, अब मैं बताऊँगा, अब मैं बताऊँगा।
अच्छा बताओ फिर।
इसका उत्तर है मोहनदास करमचंद गांधी। क्या मैं ठीक हूँ आरव?
हाँ हाँ तुम बिल्कुल ठीक हो।
बिल्कुल ठीक हो तुम।
अच्छा अब तुम लोग इतने सवाल पूछ रहे हो, मेरा भी एक सवाल पूछने का मन कर रहा है।
अच्छा फिर पूछो।
नहीं मत पूछो।
<laughs> अच्छा बताओ यह नारा किसने दिया था कि जय जवान जय किसान?
चलो पूछ ही लो। लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था शायद।
हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। और दोस्तों तुम्हें पता है, जैसे अभी हम बात कर रहे थे, आज के दिन लाल बहादुर शास्त्री जी का भी जन्म दिवस होता है।
हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा।
अच्छा ये बताओ उनका जन्म किस वर्ष में हुआ था?
1904 में उनका जन्म हुआ था।
हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। वह भारत के दूसरे प्रधानमंत्री भी रहे थे। और तुम्हें पता है उन्होंने हरित क्रांति और श्वेत क्रांति को बढ़ावा भी दिया था, जिसे हम इंग्लिश में ग्रीन रेवोल्यूशन और व्हाइट रेवोल्यूशन भी कहते हैं।
अच्छा, मैंने इसके बारे में स्कूल में भी पढ़ा है।
हाँ हमारे स्कूल में इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ाते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ ज़्यादा ही डीप ले जाते हैं और याद ही नहीं रहता, और पेपरों के टाइम हम सब भूल जाते हैं।
हाँ हाँ इतनी लंबी लंबी डेफिनेशंस जो दी जाती हैं।
हाँ।
वो ही तो, इतनी लंबी डेफिनेशंस जब पेपर आए तो सब भूल जाते हैं।
मैंने सब रिकॉर्ड कर लिया, सबके टीचरों को भेज दूंगा अब मैं ये।
अरे नहीं नहीं।
अच्छा तो हम तुम्हारे टीचर्स को भेज देंगे।
अरे नहीं नहीं।
अच्छा चलो अब बातों से आगे बढ़ते हैं।
अरे दोस्तों चलो तुमसे एक सवाल पूछता हूँ।
हाँ पूछो पूछो।
गांधी जी का सबसे प्रिय भजन कौन सा था?
ये तो बहुत सरल जवाब है, मैं तो इसका जवाब सोते वक्त भी दे दूं। सारे जहां से अच्छा ना।
अरे अरे इतना सरल सवाल का जवाब नहीं दे पाए तुम। चलो कोई और बता दो।
अच्छा मैं बता तो देती हूँ, पर मेरे साथ सारे गाएंगे।
हाँ हाँ जरूर।
ठीक है शाइनी।
चलो।
वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पराई जाने रे।
पर दुखे उपकार करे तोए मन अभिमान नाणे रे। वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे।
दोस्तों भजन सुन के तो मेरा मन प्रफुल्लित हो गया।
हाँ मेरा भी।
बिल्कुल सही कहा तुमने।
अच्छा प्रफुल्लित का मतलब क्या होता है?
खुश हो जाना।
खुश होना।
अरे वाह, तुम लोगों की तो हिंदी बहुत अच्छी है।
वही तो।
तुमसे तो अच्छी ही है।
दोस्तों बताओ अब और थोड़े दिनों में क्या आने वाला है?
हम्म, एग्जाम्स आने वाले हैं भाई।
और कोई?
स्कूल्स भी खुलने वाले हैं।
अरे नहीं नहीं, ना एग्जाम ना स्कूल, दशहरा आने वाला है।
दशहरा।
हाँ आरव ने आरव ने बिल्कुल सही कहा।
अरे हाँ।
और दोस्तों बताओ हम दशहरा क्यों मनाते हैं?
क्योंकि उस दिन राम जी ने रावण का वध किया था।
और
बिल्कुल सही कहा तुमने।
और बताओ रावण कहाँ का राजा था?
हम्म, लंका का
फिर अयोध्या का राजा कौन था?
प्रभु श्री राम।
श्री
हाँ तुम लोगों ने बिल्कुल सही कहा।
और दोस्तों, दशहरा हमें बताता है कि हमेशा बुराई की हार होती है और अच्छाई की जीत होती है।
हाँ।
इसलिए हमेशा हमें सत्कर्म करने चाहिए, है ना?
हाँ, और हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए।
हाँ।
वही तो कभी कभी क्या होता है कि हम मुसीबतों से बचने के लिए बुराई बुरे काम कर देते हैं या कभी कभी हम बुराई का साथ दे देते हैं, पर हमें ऐसा करना चाहिए क्या?
नहीं
नहीं नहीं।
नहीं, बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
नहीं।
देखा, मेरे दोस्त मेरे साथ रह के कितने ज्ञानवर्धक हो गए हैं।
हम तो पहले से ही थे।
बल्कि
शायद तुम ज्ञानवर्धक हो गए हो।
अच्छा
नहीं नहीं ये ज्ञानवर्धक नहीं हम हमने इन्हें ज्ञानवर्धक बनाया है।
अच्छा ठीक है बाबा, तुमने मुझे ज्ञानवर्धक बनाया है।
और दोस्तों पता है आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी को दशहरा का पर्व मनाया जाता है।
हाँ, तुमने सही कहा। मेरे पास एक कविता भी है, मैं सुनाऊं?
हाँ हाँ।
हाँ सुनाओ।
शांति अमन के इस देश से अब बुराई को मिटाना होगा। आतंकी रावण का दहन करने आज फिर राम को आना होगा।
अरे वाह ये तो बहुत ही अच्छी कविता थी।
हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। और देखो दोस्तों, अब हमारे जाने का भी वक्त हो गया है है ना?
हाँ।
और दोस्तों, इसी के साथ हम आशा करते हैं कि आप गांधी जी के पदचिन्हों पर चलेंगे, शास्त्री जी की शिक्षाओं को याद रखेंगे और प्रभु श्री राम जी ने हमें जो सीख दी थी, आप उसको आगे लेके अपने जीवन में सफलता की ओर बढ़ते रहेंगे और हमेशा सच्चाई का साथ देंगे।
हाँ हाँ, बिल्कुल मत भूलना।
हाँ हाँ।
और इसी के साथ हम आपसे लेते हैं इजाज़त, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.
बाय।
आ गए हैं छोटे नवाब।
स्वागत नहीं करेंगे आप?
तो करें रेनबो को ट्यून संडे शाम सवा सात बजे।
सात बजे।